जय माता दी। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना YouTube channel पर। आज मैं आपको माता रानी का बहुत ही चमत्कारी मंत्र बता रहा हूँ। अगर इस मंत्र का आप नियमित रूप से पाठ करते हैं तो पुत्र और धन की प्राप्ति होती है, हर प्रकार के भय का नाश हो जाता है। माता रानी के नवरात्रि में प्रतिदिन इस मंत्र का जाप करें और इस मंत्र का नवरात्रों से प्रारंभ करके आगे तक भी आप इसका जाप कर सकते हैं। माता रानी का यह मंत्र बहुत ही प्रभावशाली है। इस मंत्र का जाप करने से बड़ी से बड़ी परेशानियां दूर हो जाती हैं और हर प्रकार की मनोकामना पूरी होती है। माता रानी के नवरात्रि में पहले आपको संकल्प करना है। एक आसन लगाएं, आसन पर आप बैठ जाएं, हाथ में जल लेकर के माता रानी के सामने अपनी मनोकामना बोलते हुए संकल्प करें कि हे माता रानी, मैं पुत्र प्राप्ति के लिए या धन प्राप्ति के लिए इस मंत्र का जाप कर रहा हूँ या शत्रु से रक्षा के लिए इस मंत्र का जाप कर रहा हूँ, आप मेरी शरीर की रक्षा करें या मेरी मनोकामना पूरी करें। उसके बाद में अपने ऊपर जल छिड़कना है, आचमन करना है, हाथ धोने हैं और एक मंत्र पहले जपना है जो साप विमोचन मंत्र होता है। कोई भी मंत्र जपें तो उसे पहले साप मुक्त किया जाता है। तो यह मंत्र मैं बता रहा हूँ, उसके बाद में वह मंत्र जपना है जो अपनी मनोकामना के लिए आप जपें। तो पहले इस मंत्र का जाप करना है। ओम ह्रीं क्लीं श्रीं क्रां क्रीं चंडिका देव्यै सापनाग्रहं कुरु कुरु स्वाहा। इस मंत्र का 7 बार जाप आपको करना है। 7 बार जाप करने के बाद में फिर आपको उस मंत्र का जाप करना है मनोकामना के लिए। इस मंत्र का जाप करने से क्या होता है कि हमारे जो मंत्र कीलित हैं वह साप मुक्त हो जाते हैं और उसका फल जो है पूरा मिलता है। अब आपको इस मंत्र का जाप करना है। सर्वबाधा विनिर्मुक्तो धन्य धान्यम सुतान्वितः मनुष्यामृत प्रसादेन भविष्यति न संशय। इस मंत्र का आपको जाप करना है और ज़्यादा से ज़्यादा इस मंत्र का जाप करें। इस मंत्र का जाप करने से आप दुर्गा सप्तशती की में भी जाकर के देख सकते हैं। इस मंत्र का जाप करने से हर प्रकार की मनोकामना पूरी हो जाती है, संतान और धन की प्राप्ति होती है। जय माता दी।